आज weekly देखे तो end का दिन था Friday की closing जो है वो बहुत ही फ्लैट मोट मर देखने को मिली और निफ्टी 10,800 के उपर पार नहीं कर पाया और जो closing आई है वो 10,790 की closing यहाँ पर देखने को मिली है हाला कि census देखे तो 35 point down जरूर close हुआ है लगबग 35,870 के पास लेकिन जादा तरी stocks में देखे तो buying momentum देखने को मिला है जो banking sector इस हफते काफी तेजी से perform कर रहा था लगबग government ने जब से 48,249 करोड रुपए दिये उसके बाद से banking sector में एक boost मिला था लेकिन आज वो भी last week के last trading day एक बार profit booking में देखने को मिली जादा तरी stocks में profit booking ही यहाँ पर रही कुछ stock specific बात करें तो यह कह सकते हैं कि आज का दिन सिर्फ energy के लिए था यानि की oil and gas sector के लिए जादा तरी stocks oil and gas के एक तेजी के रुजहान में रहे crude oil की prices यहाँ पर जो पुड़ा correction है उसका एक फायदा देखने को मिल रहा है और all marketing companies यहाँ पर काफी टेजी से upside के momentum में है कास और से top gainer nifty की stock की बात करें तो IOC, Hind Petro, यहाँ पर Vedanta, JSW Steel, BPCR और Tata Motor यह ऐसे counter रहे जो की 4% से लेकर 3% तक का upward momentum यहाँ पर देखने को मिला और Nifty के अंदर लगबग 35 stock जो है वो positive closing करते हुए नजर आए अगर यहाँ पर कुछ sell stocks भी रहे और banking sector जैसे मैंने बताया उसमें थोड़ी profit booking रही कोटेक बैंक आज का biggest loser रहा जिसमें की एक momentum downside का देखने को मिला Gale, Reliance, SGFC, Cipla यह ऐसे counter रहे जो की मामूली यहाँ पर profit booking देखने को मिली